इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Brite Cream का इस्तेमाल मेलाज्मा, त्वचा पर गहरे भूरे रंग के दाग के इलाज में किया जाता है। यह त्वचा को हल्का करने वाली दवा है जो त्वचा के काले धब्बे और स्पॉट हाइपरपिगमेंटेशन को हल्का करती है। यह त्वचा को गहरे रंग का बनाने वाले मेलनिन पिगमेंट की मात्रा को त्वचा में कम करता है। यह त्वचा के रिवर्सिबल डीपिगमेंटेशन में मदद करता है। Brite Cream केवल बाहरी अंगों के लिए है। आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई खुराक और अवधि के अनुसार आपको इसका इस्तेमाल करना चाहिए। इस दवा को लगाने से पहले और बाद में आपको अपने हाथों को अच्छी तरह धोना चाहिए। इससे अधिकतम लाभ पाने के लिए इस दवा का इस्तेमाल नियमित रूप से किया जाना चाहिए। ज़रूरत से ज़्यादा इस्तेमाल न करें क्योंकि कुछ साइड इफ़ेक्ट बढ़ सकते हैं। Brite Cream के कुछ संभावित साइड इफ़ेक्ट हैं, लेकिन सभी में नहीं होते हैं। इनमें त्वचा में सूखापन, खुजली, त्वचा में जलन, त्वचा पर पपड़ी बनना और त्वचा में लालिमा शामिल हो सकते हैं। इस दवा से गंभीर एलर्जिक रिएक्शन कम ही देखे गए हैं, लेकिन अगर आप साइड इफ़ेक्ट से परेशान हैं या वो ठीक नहीं हो रहे तो अपने डॉक्टर को बताएं। आपकी दवा के साथ आने वाले निर्देशों को आप ज़रूर पढ़ें। आंखों के संपर्क में आने से बचें। अचानक आंख में पड़ जाने पर आपको अपनी आंखों को पानी से अच्छी तरह से धोना चाहिए। यदि आप एलर्जिक रिएक्शन की जांच करना चाहते हैं तो आप कुछ दिनों की अवधि के लिए Brite Cream को बिना कटी त्वचा पर या रंजित भाग के आसपास की त्वचा पर लगाना शुरू कर सकते हैं। खुजली, अत्यधिक इन्फ्लेमेशन या सूजन होने पर आपको इसे बंद कर देना चाहिए। गर्भवती महिलाओं को इस दवा लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श करना चाहिए। अगर इलाज के दो महीनों के बाद कोई सुधार दिखाई नहीं देता है तो इस उत्पाद का इस्तेमाल बंद कर देना चाहिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।